नमस्कार, Hindi sahitya warta में आप हैं इस वक्त सुभाष ठाकुर के साथ। दोस्तों, जैसा कि आप सब लोगों ने थंबनेल में देख लिया होगा कि आज की हमारी ये वीडियो Lt tet 2022 का जो एग्ज़ाम 31 जुलाई को होने जा रहा है उसके रिगार्डिंग हम बना रहे हैं और इसमें हमारे जो ओल्ड पेपर्स हैं उनको हम डिस्कस करने जा रहे हैं। इससे पहले हमारे किसी यूट्यूब के सब्सक्राइबर हमने हमसे कहा था कि आप जो है Lt tet के ओल्ड पेपर्स भी हमारे साथ साझा कीजिए और उनको सॉल्व करने की कोशिश कीजिए। तो उनके कहने पर मैं आज ये वीडियो बना रहा हूँ। अगर वो भी हमारा ये वाला वीडियो अभी देख रहे हैं तो प्लीज़ आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताएँ कि आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगता है। तो चलिए दोस्तों, आज के इस वीडियो को शुरुआत करने से पहले देखिए, अगर आप Lt tet का कंप्लीट कोर्स बाय करना चाहते हैं जिसमें हमारे रिकॉर्डेड लेक्चर्स रहेंगे, उसमें कुछ हमारे मॉक टेस्ट भी रहेंगे और साथ ही साथ उसमें पीडीएफ भी आपको प्रोवाइड कर दी जाएगी। अगर आप उसको बाय करना चाहते हैं तो आप वो भी आपको अवेलेबल हो जाएगा। तो आप जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया व्हाट्सएप नंबर है उस पर हमारे साथ व्हाट्सएप के ज़रिए जुड़ सकते हैं और आप हमारे जो कोर्स को बाय भी कर सकते हैं। इसके साथ ही साथ अगर Lt tet के अलावा एलटी कमीशन या पीजीटी हिंदी की भी आप तैयारियां करना चाह रहे हैं तो भी आप हमारे चैनल के साथ जुड़ सकते हैं और साथ ही साथ हमें व्हाट्सएप करके कॉन्टैक्ट कर सकते हैं लाइव क्लासेस के लिए भी। तो चलिए अब बिना देर किए शुरुआत करते हैं इस लेक्चर की और देखते हैं कि इसमें कौन-कौन से प्रश्न, जो किस प्रकार के प्रश्न इसमें रखे गए थे। तो सबसे पहले यहाँ पर पहला प्रश्न है, स्क्रीन पर देखिए कि हिंदी के आरंभिक काल को वीरगाथा काल नाम किसने दिया है। तो आदिकाल से प्रश्न पूछा गया है। पहले पहल तो आपको कुछ एक प्रश्नों के बारे में पता भी होना चाहिए कि वो कौन प्रश्न कहाँ से पूछा गया है। तो आदिकाल के नामकरण से संबंधित प्रश्न हर बार ही पूछा जाता है, तो इसलिए ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कि इसमें किस तरीके के जो प्रश्न हैं वो रहते हैं। ये चीज़ आपको देखना, आदिकाल के बारे में पढ़ना बड़ा जरूरी है। देखिए, आदिकाल को क्या जाता है कि ये नामकरण की दृष्टि से अत्यंत विरोधी और व्याघातों का काल रहा है, ये हजारी प्रसाद द्विवेदी जी ने कहा था। इसके साथ ही साथ उन्होंने कहा था कि ये विचारों के मंथन का काल भी रहा है। लेकिन यहाँ पर पूछा गया है कि इसको वीरगाथा काल नाम क्यों दिया गया, आ, किसने दिया था? तो ये आचार्य रामचंद्र शुक्ल ने दिया था। जैसा कि आप इसमें देख भी पा रहे होंगे, ऑलरेडी यहाँ पर मार्क किए हुए हैं, तो आपको शायद खुद भी इसका आंसर पता है। हालांकि मेरा मकसद ये नहीं है कि आपको आंसर बता दिया जाए और उसके बाद आपको छोड़ दिया जाए। हमेशा Hindi sahitya warta परिवार ये चाहता है कि आपको एक प्रश्न से और भी प्रश्न बने जिससे आपको और ज़्यादा हेल्प हो जाए। तो यहाँ पर जो जॉर्ज ग्रियर्सन था, इन्होंने इसको चारण काल की संज्ञा दी है। देखिए, तो चारण जो राजाओं के आश्रय में रहते थे, जो ब्राह्मण वगैरह जो उनकी स्तुति वगैरह करते रहते थे, तो उनके द्वारा जो राजाओं की स्तुति के लिए जो गाए जाना जाने वाली चीज़ें रही उनको क्या कहा जाता था, चारण गीत कहते थे और वो चारण कहलाते थे, इसलिए उसको चारण काल इसने कहा। लेकिन यहाँ पर जो मिश्र बंधु थे, देखना इसको, इन्होंने इसको प्रारंभिक काल ही दिया है नाम, जबकि रामकुमार वर्मा, इन्होंने चारण काल और संधि काल नाम भी इसको प्रोवाइड किया था। तो ये चीज़ें भी आपको यहाँ पर याद रखनी है कि संधि काल किसने कहा था, ये रामकुमार वर्मा ने कहा था। तो इस चीज़ को भी आप ध्यान में रखेंगे। देखना, जॉर्ज ग्रियर्सन ने सिंपली चारण काल कहा, जबकि रामकुमार वर्मा इसको संधि काल और चारण काल दोनों कहते हैं। तो ये चीज़ भी आपने याद रखनी है। संधि काल इसने इसलिए कहा क्योंकि ये हमारे जो चारण साहित्य है वो आदिकालीन साहित्य से हमें कनेक्ट करता है, तो इसलिए इसने संधिकाल नाम इसको दिया था। फिर उसके बाद प्रश्न नंबर दो है, यहाँ पर देखिए, भरतेश्वर बाहुबली रास के रचयिता कौन है? तो सिंपल सा प्रश्न है यहाँ पर, रास परंपरा। सबसे पहली चीज तो ये आती है कि रास परंपरा किसके अंतर्गत आती है? जैन साहित्य के अंतर्गत आती है। और जैन साहित्य में या रास परंपरा में सबसे ज्यादा चरित्र चित्रण वाला जो साहित्य है वो रचा गया है। ये प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखना कि सबसे ज्यादा चरित काव्य जो है वो कहाँ पर रचा गया है, ये आपके रास परंपरा में या फिर जैन साहित्य में रचा गया है। ये भी इंपॉर्टेंट प्रश्न है, इसको आपको याद रखना है। फिर दूसरी चीज यहाँ पर आती है, देखिए कि रास जो भरतेश्वर बाहुबली रास है, ये रचना आप सब लोग जानते हैं, शालिभद्र सूरी की रचना रही है। इसके अलावा शालिभद्र सूरी एक और नाम आता है, शालिभद्र सूरी द्वितीय, जिन्होंने पंच पांडव चरित रास लिखी थी। ये बात भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। लेकिन यहाँ पर जो शालिभद्र सूरी है इसको हिंदी का पहला कवि किसने माना था, ये वाला प्रश्न भी कभी कभार आपको पूछा जाता है, तो ये आपको याद रखना है। यहाँ पर सीधा गणपति चंद्रगुप्त ने इसको क्या माना था, हिंदी का प्रथम कवि माना था शालिभद्र सूरी को। और ये जो भरत भरतेश्वर बाहुबली रास है ये हिंदी की प्रथम रास परंपरा की रचना मानी जाती है, हिंदी में रचित रास परंपरा की प्रथम रचना। ठीक है, तो ये बात आपको यहाँ पर इससे याद रखना है, हिंदी में रास परंपरा की पहली कृति। ठीक है, तो ये बात आपको इस प्रश्न से याद रखनी है। राहुल सांकृत्यायन, राहुल सांकृत्यायन इनके जो जो पद रहे हैं, है ना, इनकी जो बानियां रही हैं वो कहाँ पर थी, दोहाकोश में प्रचलित हैं। तो ये चीज़ भी आपको इसमें याद रखनी है। दोहाकोश में तिलोपा और जो कन्हप्पा रहे उनके पदों को भी इसमें संकलित किया गया था हरप्रसाद शास्त्री के द्वारा। और कई बार आपको ये वाला प्रश्न भी पूछा जाता है कि जो सिद्ध साहित्य रहा है, ठीक है, उसकी जो उसका जो पता सबसे पहले किसने लगाया था, तो वो हरप्रसाद शास्त्री ने ही लगाया था। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ याद रखना है सरप्पा से। राहुल सांकृत्यायन, राहुल सांकृत्यायन इन्होंने हिंदी काव्यधारा शीर्षक से अपना एक ग्रंथ लिखा था, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। स्वयंभू की सबसे इंपॉर्टेंट रचना है पौमचर्यु, उसके बारे में भी आप थोड़ा बहुत याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। यहाँ पर भक्तिकाल को पंद्रहवीं शताब्दी का पुनर्जागरण काल किसने कहा है? देखिए ये जो आंसर है यहाँ पर जॉर्ज ग्रियर्सन, जॉर्ज ग्रियर्सन से आपको याद रखना है कि उसने भक्तिकाल को क्या कहा था, स्वर्ण काल की संज्ञा भी उसने ही दी थी। अगर हम बात करें हिंदी जो हमारे आलोचक रहे हैं हिंदी के, श्याम सुंदर दास, तो उन्होंने भी क्या कहा था, उन्होंने भी इसको कहा था स्वर्ण युग। ठीक है, तो ये चीज़ याद रखनी है, एक ने स्वर्ण काल, एक ने स्वर्ण युग की संज्ञा दी है। तो ये प्रश्न इंपॉर्टेंट प्रश्न है, देखना बार बार पूछा जाता है। तो सबसे पहले जो स्वर्ण काल की संज्ञा भी ग्रियर्सन ने ही दी थी, लेकिन यहाँ पर इसने इसको पुनर्जागरण काल नाम दिया है। ठीक है, पुनर्जागरण की दोबारा से एक बारी जागृति किसके जरिए, भक्ति काल के जरिए। फिर दूसरी तरफ दादू दयाल, तो दादू दयाल हम देखते हैं, देखिए ये जो आता है दादू दयाल हमारे नाथपंथ, नाथ सॉरी जो आपका संत काव्यधारा रही उसके अंतर्गत आते हैं दादू दयाल। जबकि इनकी जो इनके जो ग्रंथ रहे हैं देखना हरडेवाणी और अंगबधु शीर्षक से इनके जो शिष्य रहे हैं उन्होंने इसको क्या किया है, संपादित किया है। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। गुरु नानक देव ये आदि गुरु के नाम से भी जाना जाता है, इसे भी आप ध्यान रखें, आदि गुरु के नाम से किसे जाना जाता है, गुरु नानक देव जी को जाना जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। आचार्य रामचंद्र शुक्ल ये आप सब लोग जानते हैं, हिंदी साहित्य का सेंटा क्लॉज एंड साथ ही साथ हिंदी साहित्य का सबसे बड़ा आलोचक। निम्नलिखित में से जायसीकृत रचना कौन सी नहीं है? तो यहाँ पर देखिए पद्मावत, अखरावट और चित्ररेखा। चित्ररेखा इनका लघु प्रेम प्रेमाख्यानक काव्य है, ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। पद्मावत सर्वविदित है कि इनका ही ग्रंथ रहा है, अखरावट भी इनका ही ग्रंथ है, जिसमें जो देवनागरी लिपि के एक एक देवनागरी के जो एक एक अक्षरों को लेकर के इसमें क्या किया गया है, सिद्धांत प्रस्तुत किए गए हैं। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ ध्यान में रखनी है देखना। इसके अलावा जो दान लीला है ये रसखान की रचना रही, इसको भी आप याद रखेंगे। तो इंपॉर्टेंट प्रश्न यहाँ पर क्या है, ये रहा आपका जायसीकृत रचना कौन सी नहीं है। तो इस वाले प्रश्न का उत्तर क्या हो जाएगा, दान लीला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं आगे क्या है। इसके बाद यहाँ पर लिखा है देखिए, निम्न कवियों में से हालावादी कवि नहीं है। देखिए हालावादी कवि कौन से, जैसे हालावाद का प्रवर्तन किसने किया था, ये वाला प्रश्न आपको बहुत बार पूछा जाता है। तो यहाँ पर बच्चन सिंह नहीं होना चाहिए था, यहाँ पर हरिवंश राय बच्चन होना चाहिए था, खाली बच्चन यहाँ पर लिखेंगे आप, बच्चन सिंह नहीं होगा। ठीक है, हरिवंश राय बच्चन ये क्या रहे हैं, हालावाद के प्रवर्तक रहे हैं। और सबसे ज्यादा प्रभावित कौन रहे इनसे, नरेंद्र शर्मा रहे। जबकि भगवती चरण वर्मा ये भी किसके अंतर्गत आते हैं, हालावादी कवियों के अंतर्गत आते हैं, या फिर हम इनको क्या कहते हैं, प्रेम और मस्ती के कवि भी इनको हम कहते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी आप इनके बारे में याद रखें कि प्रेम और मस्ती का कवि किसे कहा जाता है। ये भी आपके जो ये डॉक्टर हरिवंश राय बच्चन एंड साथ ही साथ नरेंद्र शर्मा और भगवती चरण वर्मा, ये तीन नाम आते हैं। जबकि जो श्रीधर पाठक आते हैं ये प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि हैं, प्रथम स्वच्छंदतावादी कवि। ठीक है, तो ये चीज़ आप इनके बारे में थोड़ा सा याद रखें। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आता है यहाँ पर देखिए, रोटी और संसद कविता के रचनाकार कौन है? बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना ये, रोटी और संसद वेरी वेरी इंपॉर्टेंट ये कृति है, छोटी सी कविता है देखना, सुदामा पांडे धूमिल की।
जहां पर ये कहते हैं कि एक इंसान रोटी बेलता है, एक इंसान रोटी खाता है, एक तीसरा इंसान भी है जो ना रोटी बेलता है ना रोटी खाता है, वो रोटी से सिर्फ खेलता है। मैं पूछता हूँ वो तीसरा इंसान कौन है? मेरे देश की संसद मौन है। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है ये वाली पोइम, तो इसकी पंक्तियां भी आपको याद रखनी है और ये कविता भी आपको याद रखनी है कि ये जो सुदामा पांडे धूमिल रहे हैं इनकी ये कविता है। एंड साथ ही साथ आपको याद रखना है कि सुदामा पांडे धूमिल जो है ये साठोत्री जो साठोत्री कला कलाकार या साठोत्री साहित्य के अंतर्गत आते हैं। बालकृष्ण शर्मा नवीन, इनकी सबसे इंपॉर्टेंट एक रचना आती है देखना, विप्लव गायन। कभी कुछ ऐसी तान सुनाओ जिससे उथल पुथल मच जाए, है ना। ये वाली पंक्ति किसकी है? बालकृष्ण शर्मा नवीन की रही है। और बालकृष्ण शर्मा नवीन जो है राष्ट्रीय सांस्कृतिक काव्यधारा के कवियों के अंतर्गत आते हैं, तो इनके बारे में आपको ये वाला प्रश्न याद रखना है। उदय प्रकाश, तो इनकी अबूतर कबूतर, क से कबूतर, कुछ इस तरीके की रचनाएं आती हैं, तो उनको भी आप थोड़ा बहुत याद रख लीजिए। उदय प्रकाश समकालीन कविता के अंतर्गत आते हैं। और नरेश मेहता, तो ये चीज़ आपको सबको पता ही है, नरेश मेहता जो दूसरा सप्तक के कवि हैं। एंड इसमें आपको याद क्या रखनी है, संशय की एक रात, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है वो वाली बात जिसमें श्री राम के संशय को बताया गया है। तो यहाँ पर ये भी सारे इंपॉर्टेंट नाम है देखना, इनको भी आपको थोड़ा बहुत याद रखना है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न यहाँ पर देखते हैं, शांत रस का स्थायी भाव क्या है। तो यहाँ पर बहुत सिंपल सा प्रश्न है, देखिए शांत रस का स्थायी भाव हम सब लोग जानते हैं। तो यहाँ पर आपको क्या याद रखना है, इसमें आपको सिंपली याद रखना है कि जो आपका निर्वेद है, निर्वेद जिसको हम शम या शांत कहते हैं, ठीक है, सिंपल सी बात है ये। और शांत रस जो कितना रस माना जाता है, ये नवा रस माना जाता है। मूल रूप से रसों की संख्या जो भरत मुनि ने कितनी मानी थी, वो उसने आठ मानी थी, ठीक है। तो ये चीज़ भी आपको यहाँ पर याद रखनी है। और इसके साथ ही साथ दूसरी चीज़ आपको याद रखना है, देखना यहाँ पर जो अन्य रस यहाँ पर बताए गए हैं, रस से संबंधित आप देखेंगे हर बारी जो प्रश्न यहाँ पर पूछा जाता है, जैसे जैसे ये Lt tet की परीक्षा में आपने देखा होगा जितने भी बार ये एग्ज़ाम हुआ है यहाँ पर आपको रस से संबंधित प्रश्न ज़रूर पूछा गया है। तो इसलिए आप इसको एक बारी ज़रूर याद रखें कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसमें आपको ध्यान में रखनी होती हैं, ठीक है। तो भय है, देखिए ये भयानक रस का आता है, सिंपल सा है देखना, इसमें कोई ज़्यादा मुश्किल बात नहीं है कि भय किसका है, भयानक रस का है। सिंपल सी बात इसके बारे में आप याद रखेंगे। इसके अलावा यहाँ पर शोक, शोक किसका है, ये करुण रस का माना जाता है। किसका, जो करुण रस है उसका स्थायी भाव क्या माना जाता है, शोक माना जाता है। और विस्मय किसका है, ये आपका जो अद्भुत रस है, ठीक है, उसका क्या हो जाएगा आपका स्थायी भाव, विस्मय, ठीक है। तो सिंपल सी बातें हैं, यहाँ से आपको हर बारी प्रश्न पूछा जाएगा, तो इसलिए थोड़ा सा इसके बारे में ज़रूर याद रखें कि क्या-क्या चीज़ें हैं जो इसमें आपको आएंगी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर लिखा है, देखिए अगला प्रश्न, जहां पर उपमान की अपेक्षा उपमेय का गुण अधिक बताया जाता है तो उसे कौन सा अलंकार कहते हैं। तो यहाँ पर यह क्या कह रहा है कि उपमान की अपेक्षा क्या होगा, उपमेय का गुण अधिक बताया जाता है, है ना। तो उसमें कौन सा अलंकार रहता है। देखिए अलंकार से संबंधित प्रश्न अब हमेशा इसी तरीके का प्रश्न जो है बार बार पूछा जाता है। यहाँ पर कोई पंक्ति देखिए हमें लगातार जो है नहीं दी जा रही है, कई बार से आपने ये वाला प्रश्न अगर देखा होगा तो। तो यहाँ पर सिंपली क्या रखा गया है, सिंपली पूछा गया है, आपको एक परिभाषा दी गई है और उसके अंतर्गत आपको याद यहाँ पर रखना है। तो यहाँ पर क्या होता है, देखिए व्यतिरेक होता है। यहाँ पर उपमान की अपेक्षा क्या है, उपमेय। उपमेय मतलब जिसकी हम तुलना करते हैं, ठीक है, उसके गुण को अधिक बताया जाता है, तो वहाँ पर कौन सा रहेगा, व्यतिरेक अलंकार हो जाता है। इसके अलावा अगर हम बात करें उत्प्रेक्षा अलंकार की, तो उत्प्रेक्षा में क्या चीज़ रहती है, देखिए ये आप सब लोग जानते हैं कि यदि उपमेय की उपमान में जो बलपूर्वक कल्पना की जाए, ठीक है, सिंपल सी बात ये क्या कर रहे हैं कि उपमेय की जो उपमान में बलपूर्वक कल्पना की जाए तो कौन सा अलंकार होता है, उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाता है। तो ये चीज़ आपको याद रखना है। यहाँ पर आपको सिंपल सा याद रखना है कि इस अलंकार की अगर कुछ पहचान है तो वो पहचान आपको कैसी याद रखनी है। इसमें आपको जैसे कुछ एक शब्द आते हैं देखना, जैसे मनु, है ना, जैसे बीच में मानो, ऐसे शब्द इसमें आपको दिखेंगे तो समझ लीजिए कि ये क्या है, आपका उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाते हैं। जैसे यह मुख मानो चंद्रमा है, तो यहाँ पर बीच में देखिए मानो शब्द लगा है, तो समझ लीजिए वहाँ पर क्या है आपका, वहाँ पर आपका ये उत्प्रेक्षा अलंकार हो जाएगा। तो अगर कई बार हमें इस तरीके से याद नहीं रहता है कि इसकी परिभाषा क्या होनी चाहिए, तो आपको सिंपल इसकी क्या है, थोड़ी सी ये पहचान याद रखनी है कि मनु मानो, जनहु जानो, कुछ इस तरीके के जो शब्द आएंगे वो कहाँ पर आपको याद रखने हैं, इसमें आपको ध्यान में रख लेने हैं। ओके, तो इसको आप एक बार याद रखिए। फिर यमक, यमक अलंकार तो सब लोग जानते ही हैं कि जहाँ एक शब्द कई बार आए परंतु अर्थ उसका भिन्न भिन्न रहे, वहाँ पर हमारा यमक अलंकार होता है। रूपक अलंकार भी आप सब लोग जानते ही हैं, तो रूपक से आपको क्या याद रखना है, उपमेय और उपमान में समानता बताई जाए, वहाँ पर रूपक अलंकार होता है। ठीक है, तो उपमेय उपमान में समानता क्या होती है, रूपक अलंकार। तो ये था सिंपल सा प्रश्न है, देखना, यहाँ से भी आपको याद रखना है। किस छंद में किस छंद के विषम में तेरह तेरह और सम में ग्यारह ग्यारह मात्राएं और अंत में गुरु और लघु होता है। तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है ये किस में होगा, दोहा में होगा। ठीक है, तो सिंपल सी बात आपको याद रखनी है कि किस में होगा, आपके ये दोहा में होगा। ठीक है, जैसे आपका यहाँ पर सोरठा है, ये इसके ठीक विपरीत हो जाएगा। सवैया, सवैया आपका जो वार्णिक छंद है, यहाँ पर आपको तीस से तैंतीस के बीच इसमें आपको याद रखना है कि कितने इसमें वर्ण रहते हैं। चौपाई भी आपका इस तरीके से ही रहता है, तो इनके बारे में भी आप थोड़ा बहुत पढ़ के ज़रूर जाएं, यहाँ से भी कई बार आपको प्रश्न रखे जाते हैं और ये पुराने पेपर में आप देखेंगे कि यहाँ पर भी आपको पूछे गए हैं। तो छंद के कितने भेद हैं, वैसे तो आपके छंद के तीन भेद माने जाते हैं, लेकिन यहाँ पर जो आयोग ने इसको ठीक किया था दो भेद इसमें आपको याद रखना है, आपका मात्रिक और वार्णिक छंद।
ठीक है, तो सिंपली आपको याद रखना है कि छंद के कितने भेद हैं, छंद के आपके दो भेद हैं, मार्णिक, वार्णिक और मात्रिक छंद, लेकिन तीसरा आपका मुक्तक भी आता है इसके अंतर्गत, तो ये चीज़ भी आप यहाँ पर ध्यान में रखें। कबीर की वाणी में दोहे को क्या नाम दिया गया है? तो कबीर से देखिए जो साखी, सबद और रमैनी रहे हैं, तो यहाँ पर जो साखी हैं, ठीक है, तो यहाँ पर जो दोहे को क्या नाम दिया गया है, साखी। ठीक है, सिंपली सी बात यहाँ पर आपको याद रखना है। विश्व के भाषाखंड कितने हैं? तो ये चार भाषाखंड रहे हैं, जिनमें सबसे भाषा बड़ा जो भाषाखंड माना जाता है यूरेशिया भूखंड माना जाता है। ये वाला प्रश्न बहुत बार पूछा जाता है। और इन चार भूखंडों के अंतर्गत जो कितने भाग आते हैं, अठारह, ठीक है, अठारह जो परिवार आते हैं। ठीक है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, जिनमें सबसे बड़ा परिवार जो भारोपीय परिवार माना जाता है, और हिंदी जो है वो इसी भारोपीय परिवार के अंतर्गत आती है। ठीक है, इनको आप ध्यान रखिए, देखना चार भाषा परिवार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शारदा लिपि का संबंध किस राज्य से है? तो शारदा लिपि का जो संबंध माना जाता है ये जम्मू एंड कश्मीर राज्य से है। यहाँ पर आपको देखिए थोड़ा बहुत लिपि के बारे में भी जानकारी होना बहुत ज़रूरी है। ठीक है, तो इसको आप थोड़ा याद रखिए जाइए। निराला ने किस छंद को लोकप्रिय बनाया? तो ये हम सब लोग जानते हैं, बहुत आसान सा प्रश्न था, ये मुक्तक छंद को इसने क्या किया है, लोकप्रिय बनाया है, और इसीलिए इसको क्या कहा जाता है, जो मुक्तक छंद का प्रणेता या फिर प्रवर्तक कहा जाता है। देखना, इसने कहा था कि मनुष्य की मुक्ति की तरह कविता की भी मुक्ति होनी चाहिए। साहित्यकारों के लिए वत्सल निधि की स्थापना किसने की थी? ये की थी सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय ने। तो इंपॉर्टेंट नाम है अज्ञेय का, इस नाम को भी आप याद रखें, यहाँ पर इंपॉर्टेंट है देखिए कि साहित्यकारों के लिए वत्सल निधि का प्रयोग किसने किया था, अज्ञेय ने। और इसने तार सप्तक चलाया था, देखना वहीं आपका क्या है, वहीं से आपको याद रखना है कि वहाँ पर इसने तार सप्तक के कवियों को क्या कहा कहा था, राहों के अन्वेषी कहा था, और इसीलिए इसने जो एक अलग तरीके से, अलग प्रणाली से जो है इसने उसको चलाया और उसको प्रयोगवाद नाम बाद में दिया गया अन्य आलोचकों के द्वारा। निराला, महादेवी वर्मा और धूमिल, ये नाम भी इंपॉर्टेंट है, इनको भी आपने थोड़ा बहुत पढ़ लेना है। काशीनाथ सिंह का उपनाम क्या था? तो इनका नाम तमरा था। अब्र जो है बद्रीनारायण चौधरी प्रेमघन का नाम था। काशी इनका जो नाम इन्हीं का ही रहा वैसे, लेकिन यहाँ पर उपनाम पूछा गया तो तमरा आपको याद रखना है, डूब भी नहीं था। पथ के साथी किसकी रचना है? तो ये महादेवी वर्मा का पहले भी कहा है कि महादेवी वर्मा, न सिर्फ महादेवी वर्मा बल्कि जितने भी हमारे जो गौण विधाएं हैं उनसे भी आपको प्रश्न पूछा जाता है, तो उन गौण विधाओं को भी आपको साथ साथ में थोड़ा बहुत याद करके ज़रूर जाना है। तो पथ के साथी ये महादेवी वर्मा। फिर आकाश दर्शन निबंध के लेखक का नाम आपने बताना है। तो आकाश दर्शन निबंध ये महात्मा गांधी के द्वारा लिखित रहा है। पहले इस तरीके के प्रश्न आपको पूछे जाते थे, जो आपके ये देखिए जितने भी ये राजनीतिक व्यक्ति रहे हैं जो प्रतिष्ठित, उनकी कुछ एक रचनाएं कभी कभार पूछ ली जाती हैं, लेकिन अब इस तरीके का प्रश्न आपको कम रखे जाते हैं। तो थोड़ा बहुत आपने अगर इनके बारे में देखना होगा तो आप देख सकते हैं, लेकिन इसमें अपना टाइम ज़्यादा वेस्ट ना करते हुए आपने सिंपली अपने साहित्य के ऊपर अब ज़्यादा फोकस करना है।
आधुनिक काल का प्रवर्तक किसे कहा जाता है? तो यहाँ पर आपको सिंपल याद रखना है कि आधुनिक काल का प्रवर्तक जो कहा जाता है ये भारतेंदु हरिश्चंद्र को माना जाता है। ठीक है, भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है, आधुनिक काल का पितामह और प्रवर्तक, ये दोनों चीज़ें इसको ही कही जाती हैं, तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है। प्रताप नारायण मिश्र ये भारतेंदु मंडल के कवियों में रहते हैं। इनकी एक बड़ी प्रसिद्ध पंक्ति आती है, हिंदू हिंदू हिंदी हिंदू हिंदुस्तान जपो निरंतर एक जुबान, ये वाली पंक्ति इसकी इंपॉर्टेंट है देखना। जयशंकर प्रसाद यहाँ पर नहीं होगा, ये आपके छायावाद के अंतर्गत आते हैं। और किशोरीदास वाजपेयी ये आपके हिंदी व्याकरण के लेखक रहे हैं। लहरों के राजहंस किस विधा की रचना है? तो मोहन राकेश की रचना है, देखना ये नाटक विधा की रचना है, आप सब लोग जानते हैं। लहरों के राजहंस से प्रश्न आपको बार बार पूछा जाता रहता है, तो इसको भी आप यहाँ पर ध्यान में रखेंगे। तो ये काम और अध्यात्म की समस्या को चित्रित करने वाला इनका नाटक रहा है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपने ध्यान रखना है। हाड़ तोड़ना मुहावरे का अर्थ बताएं, तो ये परिश्रम करना होगा। हिंदी भाषा का स्वरूप विकास एवं समीक्षा सिद्धांत पुस्तक के लेखक का नाम बताना है। तो यहाँ पर देखिए जो आपके ये इतिहास परक पुस्तक एंड साथ ही साथ हिंदी भाषा के विकास से संबंधित जो पुस्तक रखी गई है जगतपाल शर्मा के द्वारा रचित रचना रही, इसके बारे में भी आप याद रखेंगे। ठीक है, तो यहाँ पर बच्चन सिंह हिंदी साहित्य का दूसरा इतिहास लिखा था। भोलानाथ तिवारी जो है ये व्याकरण के लिए लिखे मानते हैं, जबकि मैक्स मूलर जो आपके पाश्चात्य चिंतक रहे हैं। रस सिद्धांत के प्रवर्तक आचार्य का नाम बताइए। तो रस सिद्धांत ये हम सब लोग जानते हैं, भरत मुनि रहे हैं। इन्होंने एक रस सूत्र दिया था, विभावानुभाव व्यभिचारी भाव संयोगाद रस निष्पत्ति, तो उसको भी आपको याद रखना है, वो भी इंपॉर्टेंट प्रश्न बनता है एक। फिर भामा रहे, भामा ने जो है रस के बाद जो अलंकार संप्रदाय का प्रवर्तन किया। दंडी भी अलंकार संप्रदाय के अंतर्गत ही आते हैं और दंडी ने जो अलंकार संप्रदाय था उसको सबसे पहले इसने ही परिभाषित किया था। जबकि जो वामन है, वामन ने क्या किया, इन्होंने रीति संप्रदाय का प्रवर्तन किया है। और साथ ही साथ वक्रोक्ति सिद्धांत के प्रवर्तक यहाँ पर आचार्य कुंतक रहे हैं। तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है, क्योंकि भामा और भरत मुनि हमने ऊपर वाले क्वेश्चन में ही डिस्कस कर लिए थे। और अभिनव गुप्त जो आते हैं, इनकी एक प्रसिद्ध रचना रही तंत्रालोक। ठीक है, तो वो चीज़ आपको याद रखनी है। अभिनव गुप्त जो इंपॉर्टेंट क्यों है, क्योंकि इसने जो भरत मुनि का रस सूत्र रहा, ये चौथे व्याख्याकार के रूप में उसमें रहे और इन्होंने बोला कि रस की हम क्या करते हैं, अभिव्यक्ति करते हैं। तो ये चीज़ आपको इससे याद रखनी है कि अभिव्यक्तिवाद किसने कहा, अभिनव गुप्त ने कहा है। ठीक है, तो इस चीज़ को आपने याद रखना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखते हैं, सूरदास का भक्ति मार्ग कौन सा है? तो ये हम सब लोग जानते हैं सूरदास का जो भक्ति मार्ग था पुष्टि मार्ग। पुष्टि मार्ग का मतलब क्या है, भगवत अनुग्रह, कि ईश्वर की जब कृपा होगी तभी जो है हम उसको प्राप्त कर सकते हैं। ठीक है, तो सिंपली सी चीज़ आपको यहाँ पर ये याद रखनी है, जब भग के ऊपर भगवान क्या होंगे, प्रसन्न होकर अपनी कृपा दृष्टि उसके ऊपर बनाते हैं, तो उसको क्या कहा जाता है, पुष्टि मार्ग कहा जाता है। तो अणुभाष्य के अंतर्गत आता है, देखना अणुभाष्य इसकी एक महत्वपूर्ण रचना रही है जो आपका वल्लभाचार्य रहे हैं उनकी। तो इनके गुरु कौन थे, सूरदास के, तो वो रहे वल्लभाचार्य। उसके बारे में भी आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट नाम है देखना ये वाला, ठीक है, तो ध्यान रखिए। बाकी द्वैतवाद शंकराचार्य का रहा, सॉरी अद्वैतवाद शंकराचार्य का रहा, द्वैतवाद जो मध्वाचार्य का रहा, एंड विशिष्टाद्वैतवाद जो है जो आपके रामानुजाचार्य का से ये दर्शन रहा है, ठीक है। इन दर्शनों से संबंधित प्रश्न भी आपको बार बार पूछे जाते हैं, तो वो वाले प्रश्न भी आपको थोड़े बहुत याद रखने हैं। निम्न में से ज्योतिष विचार संबंधी रचना कौन सी रही है? तो यहाँ पर जितनी भी रचनाएं हैं देखना, ये सारी की सारी किसकी हैं? तुलसीदास की रचना है। सबसे पहले तो आपको ये याद रखना है, तुलसीदास ने दोनों भाषाओं में समान रूप से रचनाएं रची हैं, चाहे वो ब्रज भाषा हो चाहे फिर आपकी अवधी भाषा रही हो। तो रामाज्ञा प्रश्न, तो रामाज्ञा प्रश्न ये क्या रहा इसका? ज्योतिष से संबंधित इनका ग्रंथ माना जाता है। तो जो भी इनकी राम से संबंधित जिसमें आता है देखना राम शब्द आता है, तो समझ लीजिए कि उसकी भाषा क्या है, अवधी है। जैसे रामचरितमानस की भाषा अवधी रहेगी, बरवे रामायण की भाषा अवधी रहेगी, राम आ गया प्रश्न अवधी रहेगी, ठीक है। तो इस तरीके से आपको यहाँ पर ध्यान रखना है। एंड वैराग्य संदीपनी, बरवे रामायण और विनय पत्रिका। वैराग्य संदीपनी इसकी प्रथम रचना माना जाता है, देखना उसको भी आपको याद रखना है, जिसको अखिल ज्ञान का सार कहा जाता है, तो ये चीज़ भी आपको याद रखनी है। बरवे रामायण इससे प्रभावित होकर इसने लिखी थी, ये लिखी थी इसने जो आपका ये रहीम दास रहे देखना, उनमें बरवे नायिका भेद उन्होंने लिखा था, उससे प्रभावित होकर इन्होंने बरवे रामायण लिखी थी। और विनय पत्रिका जहां पर ये भगवान से क्या है आग्रह कर रहे हैं, अनुनय विनय कर रहे हैं। तो यहाँ पर आपको ध्यान रखना है कि समस्त रचनाएं किसकी हैं, ये तुलसीदास की रचनाएं रही हैं। इंपॉर्टेंट प्रश्न है। बिहारी सतसई में कितने दोहे हैं? तो बहुत ही सिंपल सा प्रश्न है, ये 719 हैं। लेकिन अगर जगन्नाथ दास रत्नाकर, जिसने बिहारी रत्नाकर शीर्षक से सबसे सटीक इसकी क्या लिखी थी, इसके ऊपर टीका लिखी थी, तो उसमें उसने 713 दोहे बताए हैं, देखना ये भी आपको ध्यान रखना है। अगर रत्नाकर के द्वारा पूछा जाए तो फिर आपको याद कितने रखने हैं, तो फिर आपको याद रखने हैं 713। लेकिन अगर बिहारी सतसई में सिंपली पूछा जाए तो 719। यहाँ पर अगला प्रश्न देखिए, भा अवतार मोर नौ सदी तीस बरस ऊपर कभी बदी, अपने जन्म से संबंधित यह पंक्ति किसकी कही, किसने कही है? तो ये पंक्ति थी मलिक मोहम्मद जायसी जी की, कि 900 हिजरी संवत में इनका जन्म हुआ था। तो ये चीज़ आपको याद रखनी है कि ये मलिक मोहम्मद जायसी ने अपने जन्म वर्ष के बारे में कहा था, ठीक है। इंपॉर्टेंट है देखना, यहाँ से प्रश्न आपको पूछा जाता है जायसी से भी। प्रेम प्रेम सा होए प्रेम सो पार ही जाए, प्रेम बढ़े हो संसार प्रेम परमार्थ पाए, किस कवि के काव्य से ये संबंधित है? तो ये सूरदास की रचना है, देखना सूरदास की जो पंक्ति है, ठीक है। तो इसको आपने यहाँ पर ध्यान रखना है। इंपॉर्टेंट प्रश्न है देखना, सूरदास और जितने भी आपके अष्टाप के कवि हैं उनमें से सबसे ज़रूरी जो सूरदास की पंक्तियां हैं, फिर आपको चतुर्भुज दास की भी कुछ पंक्तियां याद रखनी है, परमानंद दास की भी कुछ इंपॉर्टेंट पंक्तियां हैं, तो उनको आप एक बार पढ़ के ज़रूर जाइए। कबीर और मीरा की पंक्तियां भी इंपॉर्टेंट है, जबकि मलिक मोहम्मद जायसी से संबंधित कुछ ज़्यादा महत्वपूर्ण पंक्तियां आपको नहीं पूछी जाएंगी। राजपुत्र में कौन सा समास है? तो यहाँ पर देखिए कुछ एक व्याकरण के प्रश्न भी इसमें रखे गए हैं, और दूसरी तरफ जो आपको आपका जो लिटरेचर वाले प्रश्न भी इसमें रखे गए हैं। तो राजपुत्र राजा का पुत्र, तो हमने विग्रह कर दिया इस समस्त पद का। जब हमने विग्रह किया तो हमारे सामने क्या आया, का जो विभक्ति ये लगी है इसमें बी, है ना, का बीच में ये आ रहा है। तो जब हम इसको क्या करेंगे, इसको विग्रहित करने के बाद एक बार फिर से उसको एक बार पढ़ेंगे, राजपुत्र पढ़ेंगे, तो का विभक्ति का हमें इसमें लोप मिल रहा है कि का विभक्ति लुप्त है राजपुत्र में। तो इसलिए का कहाँ पर लगता है, ये हमारा जो तत्पुरुष समास है उसमें लगता है। तत्पुरुष का भी कौन सा भेद है, संबंध में आता है, देखना आपका का के की रा रे री, ठीक है। तो ये चीज़ आपको यहाँ पर याद रखनी है कि राजपुत्र में कौन सा हो जाएगा, इसमें आपका ये तत्पुरुष समास हो जाएगा, ठीक है। तो इस बात को आपने यहाँ से याद रखना है। तो आज के लिए फ़िलहाल इतना काफ़ी रहेगा। थर्टी क्वेश्चंस हमने इसमें डिस्कस किए हैं। अगर आप चाहते हैं कि इसकी आगे वाली वीडियोस को भी लाया जाए और इसके आगे वाले क्वेश्चंस को भी डिस्कस किया जाए तो आप हमें कमेंट सेक्शन में जाके बता सकते हैं। हमारा प्रयास ये आपको कैसा लगता है तो इसके बारे में भी अपनी राय आप ज़रूर दे सकते हैं। तो फिलहाल आज के लिए इतना ही दोस्तों, बहुत जल्द मुलाकात होगी इसके अगले भाग के साथ। तो तब तक आप बने रहिए Hindi sahitya warta के साथ। शुक्रिया, जय हिंद।